नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान पुलिस एग्जाम के लिए राजस्थान सामान्य ज्ञान के मोस्ट इंपोर्टेंट 45 क्वेश्चनों के बारे में। तो वीडियो को अंतिम समय तक ध्यानपूर्वक देखिए और अंत में आपसे एक जीके का क्वेश्चन भी पूछा जाएगा जिसका जवाब भी आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि आपने अभी तक YouTube channel GK help with JRB को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन बना हुआ है इसे भी प्रेस कर दे ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान का दूसरा हवा महल कहलाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो राजस्थान का दूसरा हवा महल है मित्रों वो कहलाता है खेतड़ी महल झुंझुनू। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। ये खेतड़ी में नहीं स्थित है, प्रॉपर झुंझुनू में स्थित है खेतड़ी महल, ये भी आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों फूल महल है ये जोधपुर में स्थित है। हवा महल दोस्तों एक कोटा में भी स्थित है, ये भी आपको याद रखना है। और हवा बंगला है ये तिजारा अलवर में भी स्थित है। और मेन जो हवा महल है दोस्तों, जिससे रिलेटिव बहुत क्वेश्चन पूछे गए एग्जाम्स में, हवा महल जो मेन है यह जयपुर में स्थित है। इसका निर्माण सवाई प्रताप सिंह ने 1799 ईस्वी में करवाया था। किसने करवाया? सवाई प्रताप सिंह ने 1799 ईस्वी में। इसकी जो आकृति है वो है भगवान श्री कृष्ण जी के मुकुट के समान। हवा महल पांच मंजिल है। ये पांचों मंजिल बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली मंजिल का नाम है शरद मंदिर या प्रताप मंदिर, दूसरी मंजिल का नाम है रतन मंदिर, तीसरी मंजिल का नाम है मित्रों विचित्र मंदिर, चौथी जो मंजिल है इसका नाम है प्रकाश मंदिर और पांचवी जो मंजिल है इसका नाम है हवा मंदिर। तो ये पांचों नाम आपको याद रहने चाहिए। इसकी जो ऊंचाई है वो है छियासी या सतासी फीट। हवा महल है, इसकी जो ऊंचाई है वो है छियासी या सतासी फीट। इसके जो वास्तुकार थे वो थे लालचंद उस्ताद। इसमें टोटल खिड़कियां नौ सौ तिरपन है। एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि हवा महल में टोटल खिड़कियां कितनी है, नौ सौ तिरपन है। और इसमें जो झरोखे हैं वो है तीन सौ पैंसठ, तीन सौ पैंसठ। तो ये आपको याद रखना है। सभी के सभी क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो हवा महल से रिलेटिव ये फैक्ट आपको याद है होने चाहिए। मित्रों, वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे एक लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि उन्हें भी फायदा मिल सके। चलिए मित्रों, अगला क्वेश्चन है कि सुदर्शनगढ़ किस दुर्ग का प्राचीन नाम है? सुदर्शनगढ़ नाहरगढ़ दुर्ग का प्राचीन नाम है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। ये जो नाहरगढ़ दुर्ग है मित्रों, इसका प्राचीन नाम क्या है? सुदर्शनगढ़।
और दोस्तों इसको कहते हैं जयपुर की तरफ झांकता हुआ दुर्ग। इसी का एक अन्य नाम है जयपुर का मुकुटमणि और जयपुर का पहरेदार नाहरगढ़ दुर्ग को कहते हैं। इसका निर्माण सवाई जयसिंह ने करवाया था और इसका जो नाम है नाहरगढ़, ये नाहर सिंह भोमिया के नाम पर रखा गया है। एक बात बताता हूं दोस्तों जो एग्जाम में पूछी जाती है, जो जगत सिंह कछवा सेकंड थे, इनकी जो प्रेमिका थी रस कपूरी, इसको कैद भी नाहरगढ़ में रखा गया था। और जो सवाई माधो सिंह है, इन्होंने एक जैसे नौ महलों का निर्माण करवाया था, वो नाहरगढ़ दुर्ग में ही करवाया था, ये आपको ध्यान रखना है। और जो सवाई माधो सिंह है, इनके महल का नाम था माधवेंद्र महल, माधवेंद्र महल ये मित्रों नाहरगढ़ दुर्ग में स्थित है, ये आपको याद रहना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा पठार कौन सा है? पठार बताना है आपको दोस्तों कि क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का जो सबसे बड़ा पठार है मित्रों वो है लसाड़िया का पठार। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है, यह आपको याद रखना है। और राजस्थान का जो सर्वोच्च पठार है वो है उड़िया का पठार, जो कि सिरोही में स्थित है, इसकी ऊंचाई है 1360 मीटर, ये एग्जाम में पूछी गई है। दूसरा सर्वोच्च पठार है वो आबू पर्वत का पठार, इसकी ऊंचाई है 1200 मीटर। और मेशा का पठार है मित्रों, ये चित्तौड़गढ़ में स्थित है। ये जो चित्तौड़गढ़ का किला है मित्रों, ये मेशा के पठार पर है स्थित है, ये भी आपको याद है रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, गिरबान ऊंट की सजावट में किस भाग में प्रयुक्त होती है? ऑप्शन आपके सामने, नाक में, पीठ पर, पैर में, गले में। ये जो गिरबान है मित्रों, ऊंट की सजावट में नाक में प्रयुक्त की जाती है। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। ये जो ऊंट है मित्रों, भारत में अगर बात करें जो सर्वाधिक पाया जाता है राजस्थान में। कहां पर पाया जाता है? भारत के किस राज्य में सर्वाधिक ऊंट पाए जाते हैं? राजस्थान में। लगभग 70% भारत के जो ऊंट है वो राजस्थान में ही मिलते हैं, आपको ये याद रखना है। और दोस्तों 2014 में बात करें, 2014 में ऊंट को वन्य जीव श्रेणी के अंतर्गत तो दोस्तों राज्य पशु चिंकारा, ये आपको याद रखना है, चिंकारा गजेला गजेला जिसका वैज्ञानिक नाम है। और 2014 में जो पशुधन श्रेणी है इसके अंतर्गत राज्य पशु ऊंट को घोषित किया गया था, ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। और ऊंट का जो वैज्ञानिक नाम है वो है केमेलस ड्रोमेडेरियस, ये याद रखना, केमेलस ड्रोमेडेरियस। ऊंट अनुसंधान केंद्र जोड़बीड़ बीकानेर में स्थित है, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। और दोस्तों ऊंट के जो दूध की डेयरी है कैमल मिल्क डेयरी, ये बीकानेर में स्थित है, ये भी आपको याद रखना है। और ऊंट से रिलेटिव एक स्पेशल वीडियो भी पहले अपलोड किया गया था, अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से आप देख सकते हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन है, गौड़ीय संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहां पर स्थित है? गौड़ीय संप्रदाय की जो प्रमुख पीठ है ये स्थित है गोविंद देव जी मंदिर जयपुर में। कहां पर स्थित है? गोविंद देव जी मंदिर जयपुर में। ये जो मंदिर है गोविंद देव जी का, इसका निर्माण मानसिंह प्रथम ने करवाया था, ये आपको याद रखना है। ये जो महामंदिर जोधपुर है दोस्तों, यहाँ पर नाथ संप्रदाय की प्रमुख पीठ स्थित है। नाथ संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ पर स्थित है? ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। ये जो नाथ द्वारा राजसमंद है, ये नाथ द्वारा राजसमंद है, यहाँ पर वल्लभ संप्रदाय की प्रमुख पीठ यानी कि प्रधान पीठ स्थित है। ये जो सलीमाबाद है रूपनगढ़ नदी के किनारे जो अजमेर में है, यहाँ पर मित्रों निम्बारक संप्रदाय की प्रमुख पीठ है स्थित है। तो ये चारों फैक्ट आपको अच्छी तरह से याद रहने चाहिए, एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन पूछे लिया जाता है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि कछवाहा राजवंश की आराध्य देवी है, आराध्य या इष्ट देवी आपको बताना है मित्रों। ऑप्शन आपके सामने शीतला माता, शीला देवी, जमुआई माता, करनी माता। बताइए दोस्तों, कछवाहा राजवंश की आराध्य देवी है शीला देवी। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है, शीला देवी। क्वेश्चन पूछा जाए कि कछवाहा राजवंश की कुल देवी कौन है, तो मित्रों कुल देवी है जमुआई माता। जमुआ रामगढ़ जयपुर में इनका मंदिर है, ये आपको याद रखना है। जो दोस्तों शीला देवी है, इनकी जो प्रमुख मूर्ति है ये अष्टभुजी मूर्ति है, आठ भुजा वाली मूर्ति, ये आपको याद रखना है। और आमेर राज्य के शासक थे मानसिंह प्रथम ने बंगाल विजय के पश्चात इस देवी की प्रतिमा को प्रतिस्थापित किया था आमेर जयपुर में। और आपको याद रखना है शीला देवी के मंदिर में शराब चढ़ाई जाती है, शीला देवी के मंदिर में शराब चढ़ाई जाती है, जो कछवाहा राजवंश की आराध्य देवी है। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर को राजस्थान में किस वर्ष लागू किया गया? बताइए दोस्तों, ये जो भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर है, इसे राजस्थान में लागू किया गया था उन्नीस सौ तिहत्तर में। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, मंदिर स्थापत्य की भूमिज शैली किस स्थापत्य शैली की उपशैली है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो भूमिज शैली है मित्रों, ये नागर शैली की उपशैली है। किसकी? नागर शैली की उपशैली। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। ये जो भूमिज शैली का सबसे प्राचीनतम मंदिर की बात करें तो सेवड़िया या सेवाड़ी जैन मंदिर है मित्रों, पाली का, ये सबसे प्राचीनतम मंदिर है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, बादशाह ने मेवाड़ के राणा को आपस के समझौते से अधीन किया था न कि बल से, यह कथन किसका है? बताइए दोस्तों। बादशाह ने मेवाड़ के राणा को आपस के समझौते से अधीन किया था न कि बल से, यह कथन है मित्रों सर टॉमस रो का। इस क्वेश्चन का A option right, sir Thomas Roe का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में उंदरिया पंथ किन में प्रचलित है? उंदरिया पंथ है मित्रों ये भीलों में प्रचलित है। किन में प्रचलित है? भीलों में। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। मित्रों वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। चलिए अगला क्वेश्चन है, गुब्बारा, नुसरत, नागफल्ली, गज्जक नाम है। ऑप्शन आपके सामने, इन्हें ध्यानपूर्वक पढ़िए फिर इसका जवाब है दीजिए। तो दोस्तों ये है जोधपुर दुर्ग की तोपों के नाम। वैसे बात करें तोप की तो विश्व या एशिया की जो सबसे बड़ी तोप है वो है जयबाण तोप, जो जयगढ़ दुर्ग में स्थित है। लेकिन बात करें जोधपुर दुर्ग की तोपों के नाम, वो है गुब्बारा, नुसरत, नागपल्ली, गजक। इनके अलावा और भी प्रमुख तोपें हैं वो भी आप याद रख सकते हैं, जैसे किलकिला, शंभुबाण, गजनी खां, धूड़धानी, कड़क बिजली। तो ये दोस्तों जोधपुर दुर्ग यानी कि मेहरानगढ़ दुर्ग में स्थित है। मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण चौदह सौ उनसठ ईस्वी में राव जोधा ने करवाया था। इसी का अन्य नाम है गढ़ चिंतामणि, मयूर ध्वज गढ़ भी इसे कहते हैं। ये चिड़िया टुक पहाड़ी पर निर्मित है। चलिए अगला क्वेश्चन है, जोधपुर किले में पुस्तक प्रकाश पुस्तकालय की स्थापना किसने की थी? ये जो पुस्तक प्रकाश पुस्तकालय इसकी स्थापना की थी मान सिंह राठौड़ ने। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की संस्कृति में मुगदना क्या है? बताइए दोस्तों। मुगदना, सभी के सभी क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और सभी के सभी क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे गए हैं, तो वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहता है, अंतिम समय पर ध्यानपूर्वक आपको देखना है। ये जो मुगदना है मित्रों, भोजन पकाने के लिए लकड़ियां जो विनायक स्थापना के पश्चात लाई जाती है उन्हें कहते हैं राजस्थानी संस्कृति में मुगदना। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, इकतीस दा रुपया राजस्थान की कौन सी टकसाल में बनता था? तो दोस्तों ये जो इकतीस दा रुपया है राजस्थान की जो टकसाल है कुचामन नागौर की, यहाँ पर बनता था। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल सम्राट शाहजहां के समय से ही प्रसिद्ध नाहर नृत्य की खेलने की परंपरा कहाँ प्रचलित है? बताइए दोस्तों, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नाहर नृत्य की जो खेलने की परंपरा प्रचलित रही है वो रही है मांडल में। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, आचार्य तुलसी ने अनुवर्त आंदोलन का सूत्रपात कब किया था? आचार्य तुलसी ने अणुव्रत आंदोलन का जो सूत्रपात किया था वो किया था 1 मार्च उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। कब किया था? 1 मार्च उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को आचार्य तुलसी ने अनुवर्त आंदोलन का सूत्रपात किया था। चलिए अगला क्वेश्चन है, रियासतों से संबंधित समस्याओं के समाधान के लिए रियासती विभाग की स्थापना कब की गई? बताइए दोस्तों, रियासतों से संबंधित समस्याओं के समाधान के लिए जो रियासती विभाग की स्थापना की गई थी ये की गई थी मित्रों 5 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। कब की गई थी? 5 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को। इसका जो मेन उद्देश्य था, जो भारत की सभी रियासतें थी उनको एकीकृत करना था, ये आपको याद रखना है। चलिए मित्रों अगला क्वेश्चन है कि मेवाड़ पुकार 21 सूत्री मांग पत्र का संबंध किससे था? तो मेवाड़ पुकार 21 सूत्री मांग पत्र का संबंध था मोतीलाल तेजावत से। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के एकीकरण प्रक्रिया के समय मत्स्य संघ की वार्षिक आय कितनी थी? बताइए दोस्तों, एकीकरण का जो प्रथम चरण है वो था मत्स्य संघ और इसकी जो वार्षिक आय थी वो थी एक सौ चौरासी लाख रुपए। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की किस रियासत को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने विश्व का आठवां आश्चर्य कहा था? जो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, इन्होंने राजस्थान की जो रियासत है जैसलमेर, इसको विश्व का आठवां आश्चर्य कहा था। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि कांगड़ कांड किस प्रजामंडल आंदोलन के दौरान गठित हुआ? तो दोस्तों ये जो कांगड़ कांड है ये बीकानेर प्रजामंडल आंदोलन के दौरान गठित हुआ था। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़िए फिर इसका जवाब दीजिए। क्वेश्चन है कि अंग्रेजों ने अपनी शपथ भंग की है, क्या उन्होंने अवध पर अधिकार नहीं किया? अतः उन्हें यह अपेक्षा नहीं करनी चाहिए कि भारतीय अपनी शपथ का अनुपालन करेंगे। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के संदर्भ में यह किसने कहा था? तो मित्रों अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के संदर्भ संदर्भ में यह जो कथन है मोहम्मद अली बेग ने कहा था। किसने कहा था? मोहम्मद अली बेग ने। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा तत्ववाद्य नहीं है? तत्ववाद्य मतलब तार से निर्मित वाद्य यंत्र कौन सा नहीं है? इन चार ऑप्शन के आधार पर आपको बताना है। ऑप्शन आपके सामने जंतर, रवाज, चौतारा, सतारा। तो दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो याद रखना ये जो सतारा है वाद्य यंत्र है, ये तत्ववाद्य नहीं है, ये है सुशिर वाद्य यंत्र। याद रखना सुशिर वाद्य यंत्र है सतारा। बाकी बात करें जंतर, रवाज और चौतारा, ये तार से निर्मित वाद्य यंत्र है, यानी कि तत्व वाद्य यंत्र है। ये जो जंतर है मित्रों, लोक देवता देवनारायण जी की फड़ बांधते समय प्रयोग किया जाता है। चलिए मित्रों अगला क्वेश्चन है, मांडू के प्रसिद्ध किले का निर्माण किसने करवाया था? मांडू के प्रसिद्ध किले का निर्माण करवाया था हुसैन शाह ने। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, बिलों में छेड़ा फाड़ना क्या है? बिलों में छेड़ा फाड़ना मित्रों तलाक कहलाता है, इसका बी ऑप्शन राइट है। कला एवं संस्कृति से रिलेटिव क्वेश्चन अक्सर राजस्थान पुलिस एग्जाम में पूछे जाते हैं और बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ये टॉपिक आपको अच्छी तरह से तैयार होना चाहिए। जितने भी कला एवं संस्कृति से रिलेटिव क्वेश्चन बनते हैं वो अच्छी तरह से आपको याद होने चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस महाराजा के दरबार में 22 कवि, 22 ज्योतिषी, 22 संगीतज्ञ एवं 22 विषय विशेषज्ञ के रूप में गंधर्व बाईसी विद्यमान थी? बताइए दोस्तों। ये जो गंधर्व बाईसी है मित्रों, ये महाराजा प्रताप सिंह के दरबार में विद्यमान थी। इसका डी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, बांस मुख्यतः कहां पर पाया जाता है? ऑप्शन आपके सामने उदयपुर, अजमेर, प्रतापगढ़, बारां। तो दोस्तों ये जो बांस है ये पाया जाता है भरतपुर में। सॉरी दोस्तों, ये जो बांस है ये पाया जाता है उदयपुर में। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। बांस वास्तविक रूप से घास का ही एक प्रकार है। क्या है मित्रों? घास का ही एक प्रकार है। इसी बांस को कहते हैं आदिवासियों का हरा सोना। ये एग्जाम में पूछा गया है, आपको ध्यान रखना है। आदिवासियों का जो हरा सोना कहते हैं किसको कहते हैं? बांस को। बांस मुख्य रूप से बांसवाड़ा, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, बारां, भरतपुर व माउंट आबू में मिलते हैं। तो ये फैक्ट आपको याद रखने हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, ये खस विशेषकर उत्पादित होती है। ये जो खस घास है मित्रों, ये सवाई माधोपुर, भरतपुर और टोंक में उत्पादित होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन में है भरतपुर, इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। सवाई भर टोंक, इससे आप याद रख सकते हैं, सवाई भर टोंक।
तो सवाई माधोपुर, भरतपुर, टोंक, यहाँ से ये खस घास उत्पादित होती है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से राजस्थान में मरुस्थलीकरण का प्रमुख कारण कौन सा नहीं है? नहीं है, मरुस्थलीकरण का जो कारण नहीं है वो आपको बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, नमी की कमी, अति पशुचारण, नगरीकरण, शुष्क कृषि। तो इसका तो डी ऑप्शन राइट हो जाए, शुष्क कृषि है, ये मरुस्थलीकरण का प्रमुख कारण नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में मरुस्थलीकरण के प्रसार को रोकने के लिए किस नहर के निकट हरित पट्टिका का विकास किया गया है? तो मित्रों ये जो हरित पट्टिका है इसका विकास किया गया है इंदिरा गांधी नहर के निकट। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है, इंदिरा गांधी नहर परियोजना। इसकी जो प्रारंभिक रूपरेखा है वो महाराजा शार्दुल सिंह ने तैयार की थी और इसके जो इंजीनियर थे इंदिरा गांधी नहर के वो थे कंवर सेन। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। कौन थे? कंवर सेन। भारत सरकार ने मित्रों सतलज व व्यास नदी के संगम पर फिरोजपुर में उन्नीस सौ बावन में हरिके बैराज का निर्माण किया था। कब किया था? उन्नीस सौ बावन में। किस बांध का निर्माण किया था? हरिके बैराज। और यहीं से ये नहर निकाली गई है। और इस नहर का जो शुभारंभ यानी कि श्री गणेश किया गया था 31 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को। ये डेट याद रखना, 31 मार्च। श्री गणेश कब किया गया था? इंदिरा गांधी नहर परियोजना का 31 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को तत्कालीन गृह मंत्री गोविंद वल्लभ पंत के द्वारा किया गया था। इसे राजस्थान की मरुगंगा भी कहते हैं। और पूर्व का नाम दोस्तों इंदिरा गांधी नहर का है राजस्थान नहर। जब इंदिरा गांधी की मृत्यु हुई 3 नवंबर उन्नीस सौ चौरासी के पश्चात इसका नाम है इंदिरा गांधी नहर परियोजना किया गया था। इंदिरा गांधी नहर से रिलेटेड बहुत से फैक्ट है, लेकिन ये मोस्ट इंपोर्टेंट है जो एग्जाम में अक्सर पूछ लिए जाते हैं, तो आपको ये याद रखनी है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि जयपुर, अजमेर, दौसा और टोंक जिले किस कृषि जलवायु क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तो दोस्तों जयपुर, अजमेर, दौसा और टोंक ये जो जिले हैं ये आते हैं कृषि जलवायु तीन ए के अंतर्गत। इसका बी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। अगला क्वेश्चन है राजस्थान में वालरा क्या है? तो दोस्तों स्थानांतरित कृषि यानी कि चलायमान खेती, इसका डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भेड़ की कौन सी नस्ल राजस्थान में भारतीय मेरिनो के नाम से प्रसिद्ध है? ये क्वेश्चन मॉडल पेपर में पहले भी पूछा गया है, लेकिन आज फिर आ गया, आपको ध्यान रखना है। जो भारतीय मेरिनो है ये चोकला को कहते हैं। चोकला इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। यहाँ पर कुछ और फैक्ट मैं आपको बताता हूँ। जो चोकला भेड़ है इसका ही अन्य नाम है छापर। क्या है छापर? इसी को शेखावाटी कहते हैं क्योंकि ज्यादातर शेखावाटी में पाई जाती है, इसलिए इसी भेड़ का दूसरा नाम है शेखावाटी। और ये तो प्रचलित नाम है भारतीय मेरिनो।
यह भेड़ मित्रों सर्वश्रेष्ठ नस्ल की भेड़ है, ये आपको ध्यान रखना है। इसकी जो ऊन है वो सबसे अच्छी किस्म की होती है। इसका जो प्रजनन एवं अनुसंधान केंद्र है वो है कोडमदेसर बीकानेर में, ये आपको याद रखना है। बाकी बात करें केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान अविकानगर टोंक में स्थित है। एशिया की सबसे बड़ी ऊन मंडी बीकानेर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का धान्यागार कहा जाने वाला क्षेत्र सिंचाई के लिए पानी कहां से लेता है? बताइए दोस्तों, राजस्थान का अन्न का कटोरा, राजस्थान का धान्यागार, राजस्थान के किस जिले को पंजाब कहा जाता है? तो वो कहा जाता है श्री गंगानगर को। ये तीनों उपनाम है श्री गंगानगर के। वैसे बात करें राजस्थान का पंजाब है सांचौर जालोर, लेकिन राजस्थान का पंजाब किस जिले को कहा जाता है? तो याद रखना श्री गंगानगर को। यहाँ पर जो सिंचाई के लिए पानी मिलता है वो मिलता है गंग नहर से। गंग नहर मित्रों विश्व की सबसे पुरानी एवं विकसित नहर परियोजना है। इसका उद्घाटन 26 अक्टूबर 1927 को जो वायसराय थे लॉर्ड इरविन, इनके द्वारा किया गया था। और गंग नहर की जो कुल लंबाई है वो एक सौ उनतीस किलोमीटर है। कितनी है? एक सौ उनतीस किलोमीटर है, जिसमें से 17 किलोमीटर राजस्थान में है और पंजाब में 112 किलोमीटर। और ये राजस्थान में प्रवेश करती है खक्खा नामक स्थान से, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, शेखावाटी के अंतःप्रवाह क्षेत्र में निर्मित कच्चे जल स्रोत को किस नाम से जाना जाता है? तो जो कच्चे जल स्रोत के जाना जाता है नाड़ा के नाम से, इसका डी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग निम्न में से किस स्थान को नहीं जोड़ता है? सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, जो राजस्थान का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है वो है एन एच इकहत्तर बी। इसी का परिवर्तित नाम किया गया है, ये आपको ध्यान रखना है, नौ सौ उन्नीस, एन एच नौ सौ उन्नीस, ये एन एच इकहत्तर बी का परिवर्तित नाम है। ये मित्रों मानेसर को नहीं जोड़ता है, मानेसर को नहीं जोड़ता है, इसका ध्यान रखना है आपको। रेवाड़ी, भिवाड़ी, अलवर, धारूहेड़ा, ये जो चार स्थान है मुख्यतः इसके द्वारा जोड़े जाते हैं। राजस्थान में इसकी जो लंबाई है लगभग पांच किलोमीटर है, ये आपको ध्यान रखना है। टोटल इसकी लंबाई चौहत्तर किलोमीटर है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, पलाना क्षेत्र निम्नलिखित में से किस स्रोत के लिए प्रसिद्ध है? तो पलाना क्षेत्र है मित्रों, यहाँ पर लिग्नाइट किस्म का कोयला मिलता है, तो ये बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा खनिज तेल का क्षेत्र है राजस्थान के बाड़मेर जिले में नहीं है? बताइए दोस्तों, कौन सा खनिज तेल का क्षेत्र राजस्थान के बाड़मेर जिले में नहीं है? तो यहाँ पर सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, सौभाग्यम। ये जो सौभाग्यम है ये बाड़मेर जिले में नहीं है। बाकी बात करें मंगला, विजया, सरस्वती, ये बाड़मेर जिले में पाए जाने वाले खनिज तेल क्षेत्र है। अगला क्वेश्चन है, मेजा बांध कौन सी नदी पर निर्मित किया गया है?
तो मित्रों ये जो मेजा बांध है ये भीलवाड़ा में, पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कहां पर है, भीलवाड़ा में, और ये कोठारी नदी पर निर्मित किया गया है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। ये जो कोठारी नदी है इसका उद्गम होता है दिवेर घाटी की पहाड़ियों से। ये जो दिवेर की पहाड़ियां ये राजसमंद जिले में है, यहाँ से इसका उद्गम होता है। और ये जो कोठारी नदी है ये बनास की सहायक नदी है। किसकी सहायक है? बनास, जो राजस्थान में बहने, पूर्णतः राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी है, इसकी सहायक नदी है कोठारी। और मित्रों ये जो मेजा बांध है इसका एक उपनाम है, वो है ग्रीन माउंट। क्या है? ग्रीन है माउंट, ये आपको ध्यान रखना, ग्रीन माउंट मेजा बांध का उपनाम है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में प्रसिद्ध स्थान मांडलगढ़ स्थित है? तो मित्रों मांडलगढ़ भीलवाड़ा में स्थित है, इसका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का कौन सा जिला अंतर्राष्ट्रीय सीमा के निकट नहीं है? तो मित्रों अंतर्राष्ट्रीय सीमा के निकट है चार जिले मुख्यतः, वो मित्रों कौन कौन से है? गंगानगर, बाड़मेर, बीकानेर और जैसलमेर। तो यहाँ पर हनुमानगढ़ नहीं है, इसका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, डाई नदी का संबंध राजस्थान के किस जिले से है? तो दोस्तों ये जो डाई नदी है इसका संबंध है अजमेर जिले से, इसका सी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। इसका उद्गम होता है मित्रों अजमेर के किशनगढ़ एवं नसीराबाद की पहाड़ियों के मध्य से, और ये डाई नदी मिलती है मित्रों बनास में, बनास की सहायक नदी है डाई, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको अर्धचंद्राकार बालू का स्तूप कहते हैं? तो मित्रों जो अर्धचंद्राकार बालू का स्तूप है ये कहते हैं बरखान को, इसका बी ऑप्शन राइट है। चौवालीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रमुख खारे पानी की झील लूणी बेसिन में स्थित है? बताइए दोस्तों, कौन सी प्रमुख खारे पानी की झील लूणी बेसिन में स्थित है? तो मित्रों पचपदरा झील है, ये लूणी बेसिन में स्थित है, इसका डी ऑप्शन राइट है। पचपदरा झील राजस्थान के बाड़मेर जिले में स्थित है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए मित्रों आज का अंतिम क्वेश्चन है, कोठारी नदी का उद्गम स्रोत है। तो मैंने आपको बताया पहले कोठारी नदी है, इसका उद्गम होता है राजसमंद में जो दिवेर की पहाड़ी है यहाँ से। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। तो दोस्तों ये थे मोस्ट इंपोर्टेंट 45 क्वेश्चन। आपको ये वीडियो कैसा लगा यह वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और इन 45 क्वेश्चन में से आपके कुल कितने क्वेश्चन राइट हो रहे हैं यह भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। यहाँ पर आपका मूल्यांकन भी हो जाएगा और राजस्थान पुलिस एग्जाम से रिलेटिव राजस्थान सामान्य ज्ञान की आपकी कैसी तैयारी चल रही है वो भी आपको पता चल जाएगा। और दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया टेलीग्राम चैनल का, उसे जरूर ज्वाइन करें। वहां पर आपको राजस्थान सामान्य ज्ञान से रिलेटिव नोट्स उपलब्ध होते रहेंगे। मेरे साथ जुड़ने के लिए इंस्टाग्राम आईडी के माध्यम से भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा।
तो दोस्तों अब बात करते हैं जो लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसके बारे में। लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि राष्ट्रीय स्तर पर किस राजस्थानी पोशाक को मान्यता मिली है, तो इसका ए ऑप्शन राइट था, जोधपुरी कोट को राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता मिली है, इसका ए ऑप्शन राइट था। आप सभी ने इस क्वेश्चन का जवाब दिया राइट। आपको पुनः कहता हूं, क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखा करो। उस क्वेश्चन से संबंधित जितनी भी जानकारी हो वो भी जरूर लिखनी चाहिए, क्योंकि जो चीज़ आप लिख देते हो वो आपको लंबे समय तक याद रहती है। तो बात करते हैं अब क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। आज का क्वेश्चन है कि बादला कहाँ का प्रसिद्ध है? ऑप्शन आपके सामने है बस्सी, चित्तौड़गढ़, जोधपुर, अजमेर, राजसमंद। तो मित्रों इस क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा और नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द हाजिर होंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।